परिचय लोहार लोहे को गर्म करने के लिए कोईला जलाता है, जिससे वांचित आकार देने के लिए हथोड़े से पीटा जा सके। दैनिक जीवन में अनेक प्रकार के इंधन जलाये जाते हैं, जैसे कोईला, पेट्रोल, चारकोल, लपीजी इत्यादी। क्या आप जानते हैं कि जब इन इंधनों को जलाया जाता है, तो कौन सी रासायनिक अभिक्रिया होती है। जी हाँ, इसे देहन कहते हैं। इस पार्ठ में हम इंधनों के देहन के बारे में जानेंगे। उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे देहन और इसके प्रकारों की व्याख्या करना प्रज्वलन ताप को परिभाशित करना देहन के लिए आवश्चक स्थितियों की व्याख्या करना अगनिशामकों का वरणन करना देहन के प्रकारों को सूची बद्ध करना देहन रोहन एक सरल क्रिया कलाब कर रहा है वह ज्वाला में मेगनीशियम की तार जला रहा है ध्यान से देखें मेगनीशियम आकसाइड के साथ साथ उश्मा और प्रकाश भी निर्मित हो रही है अब जलते हुए कोईले को देखें यह वायू में जल रहा है और कार्बन डायोकसाइड उश्मा वो प्रकाश निर्मित कर रहा है दोनों उधारणों में पदार्थ वायू की ऑक्सिजन से अभिक्रिया करके उश्मा वो प्रकाश का निर्मान करते हैं यह प्रक्रिया देहन कहलाती है देहनशील और अदेहनशील पदार्थ पदार्थ दो प्रकार के होते हैं कुछ पदार्थ आग पकड़ लेते हैं और जलते हैं जबकि कुछ पदार्थ आग नहीं पकड़ते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह लड़का माचिस की जलती हुई तीली को कागज और काच के पास ला रहा है कागज आग पकड़ लेता है और इसलिए यह देहनशील पदार्थ कहलाता है काच नहीं जलता है और इसके जैसे अन्य पदार्थ जो वायू या ऑक्सिजन में नहीं जलते हैं अदहनशील पदार्थ कहलाते हैं जलने के लिए दशाएं आईए जलने के लिए जरूरी दशाओं के बारे में जानें एक मुम्बत्ती जलाएं और इसे काच के गिलास से ढख दें आप देखेंगे कि कुछ समय बाद मुम्बत्ती बुझ जाएगी इससे पता चलता है कि मुम्बत्ती वायू में ही जलती है इसलिए देहन के लिए वायू जरूरी है प्रज्वलन्ताप हमने अभी अभी देखा कि कागज तब जलता है जब इसे माचिस की तीली से जलाया जाता है अब माचिस की जलती हुई तीली को लकडी के तुकडे के निकड लाएं लकडी का तुकडा आग नहीं पकड़ता है माचिस की एक जलती हुई तीली लकडी के तुकडे को जलाने के लिए पर्याप्त नहीं है लेकिन इससे कागज शीग्र ही जलने लगता है ऐसा इसलिए है क्योंकि लकडी अपने प्रज्वलन ताप तक नहीं पहुँची प्रज्वलन ताप वह नियूनतम ताप मान है जिस पर पदार्थ आग पकड़ लेता है आपकी माने बताया होगा कि किचन में माचिस की तीली या लाइटर को LPG स्टोव से दूर रखना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि LPG आसानी से आग पकड़ लेती है इसी प्रकार आपने पेट्रोल पंपों पर धूमरपान न करें के बोर्ड अवर्श्य देखें होंगे ऐसा इसलिए क्योंकि पेट्रोल भी बहुत आसानी से आग पकड़ लेता है इसी लिए पेट्रोल पंपों पर धूमरपान वर्जित होता है LPG वो पेट्रोल जैसे पदार्थ ज्वलनशील हैं क्योंकि उनका प्रज्वलनताप बहुत कम होता है जिसके कारण वे शीग्र ही सरलता से आग पकड़ लेते हैं अब हम आग बुझाने के बारे में जानेंगे आग के लिए ऑक्सीजन, उश्मा और इंधन जरूरी है हालांकि इसे इन में से किसी भी चीज़ की आपूर्ती बाधित करके बुझाया जा सकता है आपने अवश्य देखा होगा कि फायर मैन आग बुझाने के लिए आग पर जल डालता है और आग बुझ जाती है जल देहनशील सामगरी का प्रज्वलन ताप कम करता है और वायू की आपूर्ती बाधित कर देता है लेकिन जल बिजली के उपकरणों और तेल में लगी आग के लिए अच्छा अगनिशामक नहीं है बिजली के उपकरणों और तेल में लगी आग के लिए अगनिशामक के रूप में कार्बन डायोकसाइड इस्तेमाल करना सबसे अच्छा है कार्बन डायोकसाइड ऑक्सिजन की तुलना में भारी होने के कारण आग को कंबल के जैसे ढख लेती है जिसके कारण इंधन और ऑक्सिजन का संपर्ख तूट जाता है आईए अब हम देहन के प्रकारों के बारे में जाने आप देख सकते हैं कि एक महिला किचन में भुजन पकाने के लिए LPG प्रज्वलित कर रही है LPG शीग्र जलने लगती है और भारी मात्रा में उश्मा देती है इस प्रकार का देहन दृत देहन कहलाता है जब सफेद फॉस्फोरस को कुछ समय के लिए खुली वायू में रखा जाता है तो यह आग पकड़ लेता है इस प्रकार का देहन स्वतह देहन कहलाता है जंगलों में लगने वाली आग और कोईले की खानों में लगने वाली आग स्वतह देहन के अन्य उधारण है पटाखा के जलने पर भारी मात्रा में उश्मा, प्रकाश और ध्वनी उत्पन्न होते हैं इस प्रकार का देहन विस्फोर्ट कहलाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं वे पदार्थ जो वायू में जलते हैं देहन शील कहलाते हैं देहन के लिए ऑक्सिजन जरूरी है कोई पदार्थ जिस न्यूनतम तापमान पर आग पकड़ लेता है उसे उसका प्रद्वलन ताप कहते हैं देहन अनेक प्रकार के होते हैं जैसे दृत देहन, स्वतह देहन, विस्फोटन इत्यादी